नमस्कार दोस्तों 18 मार्च अठारह psychology के इतिहास में एक ऐसा दिन जिस दिन कर्ट कोफ्का का जन्म हुआ था। ऑफकोर्स इस दिन बहुत सारे और लोगों का भी जन्म हुआ होगा, लेकिन हम 18 मार्च अठारह सतासी को कर्ट कोफ्का के जन्मदिन के रूप में याद रखेंगे। और इसका जन्म कहाँ हुआ था? बर्लिन, जर्मनी में हुआ था। और चलिए अब जन्म पढ़े हैं तो इसका डेथ भी पढ़ लेते हैं, उसके बाद इन, इनके लाइफ इवेंट के बारे में पढ़ेंगे। मतलब ये जन्म लेने लेने के बाद और मरने से पहले क्या क्या किए, क्या क्या अपना कंट्रीब्यूशन किए, तो वो उन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो इनका डेथ हुआ था 22 नवंबर 1941 नॉर्थहैम्पटन यूएस में। तो उसके बाद ये अपना एकेडमिक्स का डिग्री लेते हैं, पीएचडी करते हैं। पीएचडी कहाँ से करते हैं? तो बर्लिन यूनिवर्सिटी से ये अपना पीएचडी करते हैं under the direction of Stumpf in 1909। आप याद कीजिए, अगर आप पिछला लेक्चर वुल्फगैंग कोहलर का LIFE SKETCH पढ़े होंगे तो वो भी बर्लिन यूनिवर्सिटी से उन्नीस सौ उन्नीस सौ नौ में वो भी पीएचडी करते हैं। मतलब कर्ट कोफ्का और वुल्फगैंग कोहलर दोनों साथ में क्या करते हैं, पीएचडी करते हैं। और दोनों जो है किसके डायरेक्शन में करते हैं? दोनों स्टम्प के ही डायरेक्शन में अपना पीएचडी डिग्री करते हैं। उसका बाद इसका पीएचडी का टॉपिक क्या था? इसका पीएचडी टॉपिक था रिदम। रिदम पे इन्होंने अपना पीएचडी किया। उसके बाद ये 1909 में पीएचडी करने के बाद 1910 में ये जाते हैं फ्रैंकफर्ट, जहां ये कोहलर और वुल्फ कोहलर और वर्दाइमर, जैसा कि आपको पता होगा कि कोहलर और वर्दाइमर जो कि वन ऑफ the founder हैं gestalt psychology के, उन्हीं में से एक और जिसका जो तीन मेन फाउंडर हैं gestalt psychology के, तो उन्हीं में से अब एक जाते हैं किसके पास? कोहलर और वर्दाइमर के पास। कौन जाते हैं? कर्ट कोफ्का जाते हैं। कब जाते हैं? 1910 में जाते हैं। He was appointed as docent in 1911 at Giessen. Giessen मतलब गीसन एक यूनिवर्सिटी था अमेरिका में, जो कि फ्रैंकफर्ट से 40 माइल दूर था, 40 माइल दूर था। वहाँ ये डॉजेंट के रूप में क्या होते हैं, अपॉइंट होते हैं 1911 में। He teach at Giessen University at till 1927। मतलब आप समझ रहे हैं 1911 से 1927 तक ये गीसन यूनिवर्सिटी में अपना टीचिंग करते रहे, पढ़ाते रहे, पठन पाठन का काम करते रहे। उसके बाद ये Cornell University and Wisconsin University 1924 में आते हैं। इसी बीच में मतलब जब वो पढ़ाने के क्रम में अपना टीचिंग के कम बीच में ये 1924 में कहाँ विजिट करते हैं? कॉर्नेल यूनिवर्सिटी और विस्कॉन्सिन यूनिवर्सिटी भी विजिट करते हैं। तो ये था उनका एकेडमिक्स और teaching life, professional life, teaching life सब आ गया इसमें। उसके बाद इनका कुछ बुक्स और रिसर्च पेपर भी पब्लिश्ड हुए हैं जिनके बारे में जानना बेहद ज़रूरी है। तो सबसे पहला जो इसका रिसर्च पेपर था वो था perception and introduction to Gestalt psychology, जो which was published in 1922।
And it got very famous in the field of psychology. उसके बाद development child psychology 1921, which was translated later named the named as the growth of the mind. इसके बाद 1921 में इसका एक और बुक या फिर रिसर्च पेपर प्रकाशित हुआ जिसका नाम था development child psychology. Development child psychology कब? 1921 में, जिसको बाद में ट्रांसलेट कर करके ट्रांसलेट किया गया और उसके बाद ट्रांसलेट करने के बाद इसका नाम बदल दिया गया और नाम बदल के इसका नाम रखा गया the growth of the mind, मतलब मन का विकास। उसके बाद लास्ट इसका एक one of the important books जो है वो है principles of gestalt psychology, the very very important book. मैं इसको स्टार मार्क कर रहा हूँ, आप इसको याद रखिएगा। The Principle of Gestalt Psychology, which was published in 1935, make Kurt Koffka very famous in the field of psychology. तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।